अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं stitching विद amna. सबसे पहले बुकरम लेना है जिसकी चौड़ाई सवा चार इंच ली है मैंने और डबल फोल्ड कर लेना है और लंबाई सोलह इंच ली है मैंने। और इसका जो बंद साइड है वो आपने लेफ़्ट हैंड साइड की तरफ रखना है और तीन इंच चौड़ाई के ऊपर इस तरह से मैं निशान लगाऊंगी और साढ़े छः इंच लंबाई चाहिए, छः इंच लंबाई चाहिए तो साढ़े छः इंच पे निशान लगाकर इस तरह से मैं बॉक्स बनाकर और दरमियान से लाइन खींच कर गुलाई कर लूँगी। और आपको जो है वो गले की लंबाई और चौड़ाई अपने हिसाब से आप चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद we cut लगाने के लिए जो चाहिए इस तरह से मैं कट लगाऊंगी और आपने जो है वो कैंची से कट कर लेना है। इसके बाद आपने क्या करना है, पौने इंच के ऊपर इस तरह से निशान लगा लें या फिर अंदाजे से कैंची से कटिंग कर लें। अगर आप बिगनर हैं तो आप निशान लगा लें तो बेहतर है। और इस तरह से एक सूतर पर ना आपने दरमियान से कटिंग कर लेनी है, ठीक है। और नीचे से एक इंच छोड़ देना है। बुकरम को हम कपड़े के ऊपर चिपकाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो आप गम वगैरह से फोल्ड कर लें या फिर आप जो है वो कलफ लेकर उससे भी प्रेस करके आप जो है वो इसको फोल्ड कर सकते हैं। इस तरह से जो है वो कमीज़ के बिल्कुल सेंटर में रख कर निशान सिलाई लगा लें। सिलाई लगाने के बाद जो है वो आपने क्या करना है कि जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा इस तरह से आपने एक्स्ट्रा कपड़े को कैंची की मदद से कट कर लेना है, ठीक है। और दरमियान से वी का इस तरह से कटिंग करनी है और दरमियान से सीधी लाइन जो हमने पहले लगाई थी उसके ऊपर इस तरह से कट कर लें। इसके बाद आप कैंची की मदद से छोटे छोटे कट लगा लें ताकि फिनिशिंग के साथ हमारा गला जो है वो तैयार हो। और इस तरह से फ़ोल्ड करने के बाद आयरन कर लें इसको। और आयरन करने के बाद इस तरह से समोसे मैंने लिए हैं जो आप साथ साथ रख कर भी लगा सकते हैं। और इस तरह से एक इंच के फासले के ऊपर दो दो समोसे रख कर मैं जो है वो लगा रही हूँ। ट्रायंगल्स भी कहते हैं। और इस तरह से हम जो है वो नीचे से इस तरह से फोल्डिंग होगी। आयरन की मदद से आप अच्छे से इसको प्रेस कर लीजिएगा। इस तरह से जो है वो हम ट्रायंगल्स को रख लेंगे। ये वाला डिज़ाइन आप अपने समर ड्रेस के ऊपर ज़रूर अप्लाई करें। और आपको डिज़ाइन कैसा लगा आप वीडियो के लास्ट में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को कंप्लीट देखा करें। उसके बाद तीन इंच लंबाई में हमने एक लूप्स बनाए हैं जो कि इस तरह से हम जो है वो डोरी जो बनाई है उसको हम इस तरह से करेंगे। और फिर मैं आपको इसको लगाना भी बताती हूँ। इस तरह यहाँ पर सिलाई लगा लें और एक एक्स्ट्रा कपड़ा लें जहाँ पे हमारी वी ख़त्म होगी बिल्कुल वहाँ के वहाँ पर हमने रखना है इस तरह से। और रखने के बाद जो है वो हम सिलाई लगाएंगे। एक साइड पर इस तरह से आपने सिलाई लगा कर बंद कर लेना है। फिर इस तरह से फोल्ड करें और जो यहाँ पर हम इस तरह से रख कर बिल्कुल साथ साथ रख कर सिलाई लगा लेंगे आधे आधे इंच के फासले के ऊपर।
इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखें हमारा गला जो है वो बन के तैयार हो चुका है।